हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो हर बार की तरह आज भी मैं कुछ नया लाई हूँ और आज की ये रेसिपी स्पेशली बच्चों को बहुत पसंद आएगी, क्योंकि आज मैं ओरियो Biscuit se Cupcake बनाने वाली हूँ, तो ये बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक पैकेट ओरियो लिया है। तो ये ओरियो क्रीम वाला है, आप चाहें तो सादा वाला भी ले सकती हैं या इस ओरियो की जगह कोई भी चॉकलेटी Biscuit आप यूज़ कर सकती हैं। तो चलिए हम इसको मिक्सी में डाल के इसका महीन पाउडर बना लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सूखा पाउडर ही बनाकर तैयार किया है। अभी हमें इसमें कुछ नहीं ऐड करना, पहले हमें इसका सिर्फ पाउडर बना लेना है और इसके बाद हम यहाँ पर इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर एक कप दूध लिया है, लेकिन हमें दूध बहुत थोड़ा सा ही ऐड करना है और इसे भी हम अच्छे से मिक्सी में चला लेंगे। तो बस देखिए बहुत ही थोड़ा सा दूध डालकर हमें इसको पीस लेना है और अब हम इसे एक बाउल में पलट लेंगे। तो ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है। तो आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो बस देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये थोड़ा सा चिकना हो जाए और अच्छा सा फूल जाए। और इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने आधे चम्मच से भी थोड़ा कम ही बेकिंग पाउडर यूज़ किया है। हम इसमें कोई और इंग्रेडिएंट नहीं डालेंगे, ना ही सोडा और ना ही कोई मैदा या ऑयल। बस हम इसमें बेकिंग पाउडर ही डालेंगे और इसके बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके बाद हम इसको मोल्ड में पलटेंगे। तो ये रेसिपी हम बिना मैदा, बिना oven और बिना केक बैटर के ही बनाएंगे। तो हमें इसे सिर्फ Biscuit से बनाना है। तो बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो झटपट इसे बनाइए और बच्चों को अपने खुश करिए। तो चलिए देखिए Cupcake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये वाले डिस्पोजेबल कप यूज़ करे हैं और इसमें हम दो दो चम्मच सभी कप में ऐड करेंगे। तो बहुत ज़्यादा इसे नहीं ऐड करना, बस दो चम्मच ही हम एक कप में ऐड करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा फूलेगा तो इसके लिए थोड़ा जगह चाहिए। तो आप चाहें तो इसे फुल करके भी बना सकती हैं, बाद में इसे पतली पतली पीस में कट कर लें। लेकिन यहाँ पर मैंने इसे इस तरह से दो दो चम्मच ही ऐड किया है और इसे हल्के से टैप कर लें ताकि इसमें अंदर एयर निकल जाए। और इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने थोड़े से काजू और बादाम काट कर रखे हैं, लेकिन अभी हमें यहाँ पर इसे काजू बादाम को नहीं ऐड करना। अगर आप यहाँ पर इसे डाल देंगी तो काजू बादाम नीचे चले जाएंगे और फिर ये ऊपर से दिखेंगे नहीं। तो चलिए इसे बनाने के लिए देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई का यूज़ किया है। तो कढ़ाई को हम प्री हीट कर लेंगे और इसे हम इस तरह से अंदर एक स्टैंड रखेंगे और उसके ऊपर हम इसको अच्छे से रख लेंगे। तो आप जैसे सेट करना चाहें इसे कर लें और इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट तेज़ आंच पर पकाएंगे और उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर कम से कम तीस से पैंतीस मिनट पका लेंगे। तो आप बीच में चेक भी कर सकती हैं।
तो देखिए पाँच से दस मिनट के बाद हम इसे खोलेंगे और इसके बाद हमने जो काजू और बादाम काट कर रखे थे वो ऊपर से ऐड कर देंगे। तो देखिए पाँच से दस मिनट बाद आप जब काजू ऊपर से डालेंगी तो ये अंदर नहीं जाएंगे, बल्कि ये ऊपर ही रहेंगे। तो ये रेसिपी बहुत ही सिंपल सी है, आपको इसे बनाने के लिए ज़्यादा झंझट भी नहीं करनी, ना ही आपको ज़्यादा सामान लगाना है और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो देखिए इसे पकाते हुए तकरीबन 35 मिनट हो चुके हैं, तो हम इसे खोल कर देख लेते हैं। तो पहले यहाँ पर हम इसे एक नाइफ़ से चेक कर लेंगे कि ये अंदर तक पक चुका है या नहीं। तो इस तरह से एक नाइफ़ लें और इसे बीच में इस तरह से कट लगाकर देख लें। अगर नाइफ़ साफ़ निकलेगी तो यानी केक बनकर तैयार है। तो देखिए नाइफ़ एकदम साफ़ है, इसमें बिल्कुल भी केक नहीं लगा है। तो बस ये बनकर तैयार है। तो गैस को हम यहाँ पर ऑफ़ कर देंगे और इसके बाद हम सारे Cup cake को निकाल कर अलग प्लेट में रख लेंगे। तो अभी इसे डीमोल्ड नहीं करना है, बस इस कप को निकाल कर हमें अलग प्लेट में रखना है और इसे हम पाँच से दस मिनट ठंडा कर लेंगे। उसके बाद ही हम इसे डिमोल्ड करेंगे। अगर आप फ़ौरन ही इसे डिमोल्ड कर लेंगी तो ये Cup cake टूट जाएंगे। इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो बस इसे झटपट बनाएं और बच्चों को भी खुश करें, साथ में बड़ों को भी दें। ये बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाला है। वैसे भी बच्चे तो बिस्कुट बहुत शौक़ से खाते हैं, तो आप इस बिस्किट का जब केक बना देंगी तो बच्चे और भी शौक़ से खाएंगे। और आप इसे बच्चों को टिफ़िन में बनाकर भी दे सकती हैं या कोई छोटी-मोटी पार्टी हो इसमें भी इसे बनाकर आप बच्चों को खुश कर सकती हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही स्पंजी। तो कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो उम्मीद है आपको आज की ये Cup cake की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप एक बार ये रेसिपी ट्राई ज़रूर करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए देखने में भी कितनी खूबसूरत लग रही है और खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी। तो, तो चलिए अगली बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। ओके, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।